So now Indian Renewable Energy Development Agency Limited IREDA, अब सरकारी कंपनी पीएसयू कंपनी का ipo आने वाला है और धाकड़ ipo कहीं ना कहीं हो सकता है। नॉट ओनली बाई अगर आप देखें कि एक प्रीमियम लिस्टिंग आपको देखने को मिल जाए, शायद वो आपको देखने को ना मिले, एक प्रीमियम लिस्टिंग ना होते हुए देखने को मिले, लेकिन आगे एक बेहतरीन रिटर्न जो है ना वो ये जनरेट कर कर आपको कहीं ना कहीं दे सकता है। और ये धाकड़ ipo जो है वो शुरुआत होगी 21 तारीख से 23 तारीख तक क्लोजिंग डेट है, आपको उस बीच में ipo लगाना है। और जो प्राइस रखा गया है तीस रुपए से बत्तीस रुपए रखा गया और 460 शेयर्स की लॉट है। अब ये ipo जो है वो इतना खास क्यों है, इतना इंपॉर्टेंट क्यों है, जो कि हम देख रहे हैं, और वैल्यूएशन सबसे इंपॉर्टेंट है कि वैल्यूएशन ठीक है या नहीं है, ये हमें एक देख लेना चाहिए। और अभी तो ipo शुरुआत भी नहीं हुई है, अभी जो प्रीमियम आपको देखने को मिल रहा है वो 9% का मिल रहा है, यानी कि तीन रुपए पर शेयर का बेनिफिट अभी होता हुआ दिख रहा है। जब ipo शुरुआत हो जाएगी, इंटरेस्ट देखते हुए वो प्रीमियम जो है वो चेंज भी होंगे। तो सबसे पहले तो हम काम देखते हैं। अब देखिए नाम से तो आपको समझ में आ रहा होगा कि ये एक इलेक्ट्रिसिटी वाली कंपनी है, रिन्यूएबल एनर्जी वाली कंपनी है, और ये सोलर पैनल लगाकर इलेक्ट्रिसिटी बनाते होंगे और यहाँ पर सप्लाई करते होंगे, ऐसा ही कुछ लग रहा होगा, लेकिन एक्चुअल में ऐसा नहीं है। इनका काम है फाइनेंस करने का, प्रोजेक्ट्स फाइनेंस करने का, रिन्यूएबल एनर्जी से रिलेटेड। बिल्कुल इनका एक ही काम है, जितना भी प्रोजेक्ट आएगा ये फाइनेंस करेंगे, लेकिन शर्त ये है कि रिन्यूएबल एनर्जी से रिलेट होना चाहिए। एक NBFC कंपनी है, ये कोई पावर कंपनी नहीं है, ये एक NBFC कंपनी है, लाइक irfc आपका इंडियन रेलवे फाइनेंस कॉर्पोरेशन जो है, सेम टू सेम ये भी एक NBFC कंपनी है। वो रेलवे फाइनेंस करती है, ये इलेक्ट्रिसिटी प्रोजेक्ट्स पर फाइनेंस करते हैं, रिन्यूएबल एनर्जी पर फाइनेंस करते हैं। सो दैट यहाँ पर है। इनको एक अवार्ड भी मिला है 2022 में, 2022 में। और एक और बात, यहाँ पर आप देखिए एक लौती कंपनी है, और अब यहाँ पर ना जो पोर्टफोलियो बताया जा रहा है टर्म लोन्स आउटस्टैंडिंग में, वो four lakh seventy two thousand sixty six point sixty three millions का यहाँ पर पहुंच चुका है जून 30 2023 के हिसाब से, करंट के हिसाब से। और IREDA के बारे में अगर आप सर्च करेंगे तो इनको अवार्ड मिला है बेस्ट परफॉर्मिंग NBFC। ये बहुत दूर की बात नहीं है, 27 अगस्त 2022 की बात है। हाईएस्ट लोन सैंक्शन में अवार्ड मिला है NBFC के तौर पर, तेईस हजार चौबीस हजार करोड़ का लोन जो है ना वो दे चुके हैं। तो बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही बढ़िया। और अगर इस तरीके से लोन बांटेंगे, रिन्यूएबल एनर्जी के क्षेत्र में लगेंगे, तो और भी ज़्यादा तरक्की होती हुई नजर आएगी। सो दैट ये NBFC मार्केट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पर ना आप कह सकते हैं कि अब बात करते हैं वैल्यूएशन की, वैल्यूएशन अच्छी है या नहीं है, बस। तो अभी आपके सामने ये सारी डेट है और यहाँ पर एक तारीख को, 1 दिसंबर को लिस्टिंग होती हुई दिखाई देगी। यहाँ पर फेस वैल्यू 10 है, कोई स्प्लिट होकर नहीं आ रहा है, ये एक अच्छी बात है। तो आगे अगर ये स्प्लिट भी देगा, ठीक है, टूटेंगे, भाग हो जा सकते हैं आगे जाकर इस स्टॉक के, या बोनस दे तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो ये यहाँ पर है।
इसके साथ साथ इशू साइज कितना है, 2150 करोड़ का इशू साइज है और 2150 करोड़, और प्रमोटर की जो होल्डिंग है वो अभी प्री ipo 100% है, बट पोस्ट ipo जब ipo लिस्ट हो जाए तो 75% होगी, यानी कि 25% ये अपना हिस्सा जो है ना वो बेच रहे हैं, जिसकी वैल्यू 2150 करोड़ है, जो कि मुझे समझ में आ रहा है। तो यहाँ पर अगर इस हिसाब से तो इसका जो प्री वैल्यूएशन है वो 10,000 करोड़ के आसपास होना चाहिए। 10,000 करोड़ के आसपास का मार्केट कैप वाली कंपनी प्री वैल्यूएशन यहाँ पर जो है ना कहीं ना कहीं अभी हमें देखने को मिल रही है, या हो सकता है 11,000 तक जाए, 11,000 करोड़ के आसपास का वो राउंड फिगर उतना ही। तो इतना यहाँ पर ना ठीक है, बढ़िया है, ऑलमोस्ट यहाँ पर बेहतर है। और ये अगर इस तरीके से है तो, तो यहाँ पर आपको जो है ना प्री वैल्यूएशन जो है वो अच्छा खासा मिल रहा है। पोस्ट वैल्यूएशन भी कोई बहुत बड़ा इंक्रीज नहीं देखने को मिल रहा है। ऐसा नहीं है कि irfc के साथ जो हुआ ना वो आपके साथ हो प्री ipo वैल्यूएशन में, ठीक है ना। irfc के नंबर ऑफ शेयर्स बहुत सारे थे, सो उस वक्त तो बहुत प्रॉब्लम हो रही थी, और आज देखिए हाई वैल्यू पर है, स्टॉक चला है लेकिन वैल्यूएशन बहुत स्ट्रेच है। बट Ireda के अंदर ऐसा नहीं है। अगर ये एक मार्केट कैप इस हिसाब से ला रहे तो एक NBFC के नाते बहुत ही अच्छा मार्केट कैप आपको प्री वैल्यूएशन दिखाई दे रहा है। पोस्ट वैल्यूएशन बहुत ज़्यादा कितना बढ़ेगा, 10% इंक्रीज कर दो, 10% का प्रीमियम है आपके पास। तो अभी आपका जो ईपीएस है वो अर्निंग पर शेयर है 3.78 रुपी पर शेयर। तो यहाँ पर एक अच्छी बात है, इससे समझ में आता है प्रॉफिट जो है ना वो भर भर कर मिल रहा है, अच्छी बात है ये। लेकिन पी रेशियो मेंशन नहीं है, तो कैलकुलेट कर लेते हैं। मैं आपको ऑलरेडी फॉर्मूला बता चुका हूं, प्राइस डिवाइड बाई ईपीएस। अब यहाँ पर क्या है, आपका प्राइस प्रीमियम के साथ देखते हैं, थर्टी फाइव, बत्तीस रुपए का आपका ऑफर प्राइस है हाईएस्ट वाला, ठीक है, और 3 रुपए का प्रीमियम मिल रहा है, तो 35 रुपए आपके हो गए। 3.78 का डिवाइड कर देंगे तो यहाँ पर आपको जो एक पी रेशियो देखने को मिलेगा वो मिलेगा 9.78 के अराउंड, ठीक है, अप्रॉक्स, अप्रॉक्स आपका 9.78 का पी रेशियो। इस हिसाब से जो फाइनेंस टर्म लेंडिंग का जो इंडस्ट्री पी है वो चल रहा है 7 के अराउंड, तो उससे आप देखेंगे तो 9.78 का थोड़ा सा ऊपर मिल रहा है, लेकिन इतना नहीं कि आपका बहुत ज़्यादा वैल्यूएशन स्ट्रेच हो गई। इसीलिए मैं कह रहा हूं कि यहाँ पर ना एक धाकड़ ipo है, एक अच्छा ipo कहीं ना कहीं ये साबित हो सकता है लॉन्ग टर्म के लिए भी, लॉन्ग टर्म के लिए भी। और अगर ये प्रॉफिटेबिलिटी इंक्रीज होती गई तो ये पी रेशियो ना ऑटोमेटिक आपका कैलकुलेट होकर डाउन आता जाएगा, यानी कि वैल्यूएशन कंफर्ट धीरे धीरे मिलता जाएगा। लेकिन बुरा नहीं है, बहुत ही अच्छा ipo है, लेकिन वैल्यूएशन के हिसाब से बहुत ठीक ठाक है। आपका irfc से तो काफी गुना ये बेहतर है। irfc का तो पी रेशियो 17 के आसपास चल रहा है, ये तो फिर भी आपका कई कई गुना अच्छा है ये ipo, तो इस पर ध्यान दे सकते हैं। ये लॉन्ग टर्म के लिए है, शॉर्ट टर्म के लिए कोई जगह नहीं है। प्रीमियम अगर आप देखें तो 9% ही आपको देखने को मिल रहा है, कोई बहुत बड़ा प्रीमियम आपको देखने को तो नहीं मिल रहा है। ऐसा नहीं है कि 50% का प्रीमियम मिल रहा हो।
हालांकि लिस्टिंग होने के बाद अगर ये 50% अगर ये शेयर चल भी जाए, रिटर्न भी दे जाए, तो कोई बड़ी बात नहीं है, ये यहां पर लगता है। लेकिन हाँ, उसके लिए टाइम लगेगा, वक्त लगेगा। एंड सेकंड लास्ट, यहां पर अब फाइनेंशियल देखिए मार्च 2023 के हिसाब से, जो कि अगर आप देखेंगे तो टोटल रेवेन्यू जो है वो 3483.04 करोड़ रुपए का है और उसके आगे आपका जो प्रॉफिट बनता है वो है 864.63। आपके सामने 3 साल का यहाँ पर मेंशन है, 2021 से लेकर आप देख सकते हैं। तो 864.63 करोड़ का जो, जो आपका प्रॉफिट है काफ़ी अच्छा है। और असेट्स अगर आप देखेंगे तो 50,446.98 करोड़ का पहुंच चुका है, तो असेट्स के हिसाब से भी बहुत अच्छा है। तो ओवरऑल अगर आप देखेंगे तो ये ipo बेहतर ही नजर आ रहा है, कोई कमी नजर नहीं आ रही है, कोई खराबी नजर नहीं आ रही है, लॉन्ग टर्म के लिए बेहतर लग रहा है। अगर आपने लगा दिया और आप होल्ड कर रहे हैं लंबे टाइम के लिए, तो ऐसी कंपनी को होल्ड करने में प्रॉब्लम क्या है। मार्केट के अंदर अप डाउन आते रहते हैं, ठीक है, शॉर्ट टर्म में अप डाउन आते रहते हैं, बट लॉन्ग टर्म के लिए आपका वो सिंपल है, स्टॉक की valuations, और स्टॉक की valuations जो है ना वो इस वक्त ठीक नजर आ रही है, एक कैलकुलेटेड के हिसाब से बढ़िया नजर आ रही है। मेरे ख्याल से irfc से तो ज्यादा बेहतर ही है, ये मुझे समझ में आ रहा है। एंड लास्ट देखिए, यहां पर बहुत ज्यादा आपको प्रीमियम नहीं मिल सकता। क्यों नहीं मिल सकता? क्योंकि 9.78 का आपका पी रेशियो ऑलरेडी चल रहा है। और अगर आप irfc को देखोगे, आरईसी देखोगे, पीएफसी देखोगे, जो कि मैं कभी कभार आपके सामने वीडियो लाता भी हूं और उसकी वैल्यूएशन बताता हूं कैसे irfc की महंगी valuations है, ठीक है। एक टाइम सस्ती थी, अब बहुत महंगी हो चुकी है। पीएफसी आरईसी तब भी बेहतर है, उनका तो 4 4 5 5 6 6 के आसपास का पी रेशियो चल रहा है, उसी के अराउंड इनका चल रहा है 9.78, कोई बहुत ज़्यादा ऊपर है नहीं, बहुत ज़्यादा यहाँ पर डाउन है नहीं, तो इसीलिए कोई बड़ा प्रीमियम नहीं मिल सकता। तो मेरा ये कहना है, अगर आप इतने के लिए खुश हैं ना, इतना प्रीमियम के लिए खुश हैं, ठीक है, आपके लिए ipo है, ठीक है। लेकिन अगर आप ipo लिस्ट होने के बाद भी अगर आप खरीदते हो शेयर्स तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई बहुत बड़ा प्रीमियम तो है नहीं, ऐसा नहीं है कि 50% आपका जो है ना रिटर्न आपका निकल गया आज से, ऐसा तो कुछ हो नहीं रहा है। 3-4 रुपए की बात है, सिंपल सी बात है, 3-4 रुपए की बात है। 35 का भी मिलेगा तो भी हमारे लिए कौन सी बहुत बहुत बड़ा यहाँ पर जो है ना हमारे हाथ से निकल गया गेन, तो वो यहाँ पर सिंपल है ये समझना। और एक बार लिस्टिंग हो जाए तो मार्केट कैप को भी देख सकते हैं, मार्केट कैप को भी देख सकते हैं, अच्छे तरीके से ट्रैक भी कर सकते हैं कि कितना पी रेशियो है, क्या उस वक्त खरीदना चाहिए या नहीं खरीदना चाहिए। ये सारी बातें जो है ना क्लियर हो जाएंगी। अभी हमने प्री ipo तो देख ही लिया है। इवन अगर इस हिसाब से लिस्टिंग अगर हुई, 35 का मैंने रखा है आपके सामने share price, उसके बाद मैंने आपका पी रेशियो निकाला है, 35 का अगर प्राइस है, पी रेशियो अगर इतना निकल रहा है, तो ये लिस्टिंग वाला पी रेशियो है। लिस्टिंग के बाद ये 9.78 के आसपास 10 के अराउंड आपका पी, पी रेशियो होना चाहिए, जहां तक मुझे बिल्कुल समझ में आ रहा है। तो ये कोई बहुत ज्यादा यहां पर ना हाईएस्ट टाइप नहीं मिल रहा है। तो मेरे ख्याल से अगर आप ipo लगाना चाहें तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, ipo के बाद खरीदना चाहें तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, जब भी आप खरीदना चाहें तब आप खरीदिएगा। फिलहाल ये एक सही ठीक ठाक ipo आपके सामने आ रहा है, बढ़िया ipo आ रहा है, मिनी रत्न कंपनी है। थोड़ा सा ट्रस्ट पीएसयूज पर जो हम दिखा रहे हैं वो यहाँ पर ना बरकरार है Ireda के लिए। तो ये तो समझ में आता है। सो दैट आपको बहुत सारी चीजें समझ में आ गई होंगी इस एनालिसिस में। हो सकता है कि इसमें थोड़ी सी कमी रह गई हो, आप प्लीज इसको भी स्टडी करिएगा क्या बिल्कुल यहाँ पर परफेक्टली बनता है। और आपके जो ब्रोकर है या एडवाइजर है उनसे भी आप थोड़ा सा पूछिए और इंटरनली पूछिएगा कि valuations क्या है, ये सब ये सब पूछिएगा। ipo लगाना तो आसान बात है, क्लिक करो लग गया ipo, लेकिन इंटरनली वैल्यूएशन कितनी है वो आपको समझ में आ जाएगी। सो उम्मीद है आप इस बात को समझेंगे। आपका क्या कहना है इसके ऊपर कमेंट सेक्शन में कहिए और वीडियो देखने के लिए बहुत धन्यवाद दोस्तों।